आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न दिया है, एक AM प्रसारण संप्रेषी की जो एंटीना धारा है वह 11 एम्पियर है एवं यहाँ पे 50 प्रतिशत मॉडुलित है तो वाहक धारा हम लोग को ज्ञात करनी है और यहाँ पे चार विकल्प जो है दिया गया है। तो आइए हम लोग इस प्रश्न को हल करते हैं और देखते हैं कि कौन सा विकल्प जो है सही होगा। तो देखिए हम लोग को यहाँ पे जो एंटीना की धारा है जिसे हम लोग IT से दर्शा देते हैं, दे दिया गया है हम लोग को 11 एम्पियर है, ठीक है। और हम लोग को वाहक धारा आईसी का मान क्या होगा ज्ञात करना है। तो हम लोग जानते हैं कि जो एंटीना की धारा होती है आई टी, यह हमारे पास बराबर हो जाता है वाहक धारा गुणित यहाँ पे वर्गमूल एक धन जो मॉड्यूलेशन दिया रहता है हम लोग को एम का वर्ग बटे यहाँ पे हो जाता है दो। और हमें यहाँ पे जो आयाम मॉड्यूलेशन है या मॉड्यूलित किया गया है उसका एम का मान हमें यहाँ पे प्रतिशत में दिया गया है पचास प्रतिशत, यानी कि ये हमारे पास हो जाएगा अगर अंक में लेंगे तो शून्य दशमलव पाँच। अब हम लोग इसको आगे हल करते हैं तो इन सूत्र में मान रख देंगे, ठीक है। और वाहक धारा का मान ज्ञात करना है तो इस पूरे पद को यहाँ ले आएंगे, यानी कि वाहक धारा आईसी बराबर हो जाएगा जो एंटीना की धारा है IT बटे यहाँ पे हो जाएगा वर्गमूल एक धन एम का वर्ग बटे दो। अब हम लोग इसमें मान रखते हैं तो हमारे पास वाहक धारा आई सी का मान आ जाएगा। देखो इसका मान हमें दे दिया गया है कि यह ग्यारह एम्पियर है तो ग्यारह बटे यहाँ पे हो जाएगा वर्गमूल एक धन यहाँ पे एम का मान हो जाएगा शून्य दशमलव पाँच का वर्ग बटे यहाँ पे हो जाएगा दो। अब इस पूरे मान को जब हम लोग हल करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे वाहक धारा आईसी बराबर यहाँ पे लगभग मान हो जाएगा दस दशमलव तीन सात शून्य एम्पियर हमें प्राप्त होगा। तो इसके अनुसार अब हम लोग देखते हैं कि हमारा कौन सा विकल्प जो है सही होता है। तो यहाँ पे विकल्प ए दिया है दस दशमलव पाँच एम्पियर, यानी कि विकल्प ए हमारा सही होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमारे पास दस दशमलव तीन सात शून्य करके मान आ रहा है, ठीक है। तो यह लगभग दस दशमलव पाँच एम्पियर के बराबर है। बी दिया गया है नौ दशमलव दो पाँच एम्पियर गलत हो जाएगा। सी दस एम्पियर ये भी गलत है क्योंकि हमारा मान दस से ज़्यादा आ रहा है, ठीक है। डी जो है पाँच दशमलव पाँच एम्पियर तो ये भी गलत है, यानी कि हमारा यहाँ पे विकल्प ए जो है बिल्कुल सही उत्तर होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।